Badshai trading group में आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत करते हैं। सो दोस्तों, आज मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं मेरा लॉसेस हो गया। कल जैसे हम लोगों ने वीडियो के अंदर डिस्कस किया था कि अगर, अगर मार्केट ये जो रेजिस्टेंस है, जो मैं रेजिस्टेंस आप लोगों को दिखाया था, सॉरी ये सपोर्ट जो है, ये सपोर्ट के ऊपर कहीं ना कहीं प्राइस रहेगा, कहीं ना कहीं मेरा बाइंग साइड की अपॉर्चुनिटी और इसके नीचे कहीं ना कहीं selling side opportunity, right. And उसके साथ मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन करके रखा था कि अगर ये जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट के ऊपर कोई भी रेजिस्टेंस ब्रेकआउट नजर में आता है तो यहाँ पर हम लोगों को एक बाइंग साइड की अपॉर्चुनिटी होगा। एंड इन that scenario में वेट किया, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट किया, एग्जैक्ट यहाँ पर मैंने बाय किया। After the buying side position market काफी अच्छा मोमेंटम दिया, यहाँ पर मुझे प्रॉफिट आ रहा था, अच्छा खासा प्रॉफिट आ रहा था। एंड सडन उसके बाद मार्केट के अंदर एक बड़ा रेड कैंडल बना, फिर थोड़ा ऊपर आया, फिर मार्केट सडन नीचे आ गया और मेरा एसएल कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर आज हिट हो गया। कितना का Loss हुआ, कैसे Loss हुआ, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा मेरा ऑर्डर बुक में जाके। जैसे यहाँ पर आप लोग मेरे ऑर्डर बुक देख रहे हो, पहले तो मैंने 23,800 सी के अंदर पोजीशन लिया था 398 पे अराउंड, जब मैंने पोजीशन लिया था 398 इसी जोन के आसपास, राइट। तो मैं यहाँ पर मार्क कर देता हूँ, फर्स्ट मेरा पोजीशन मैंने लिया था यहाँ पर। उसके बाद आप जाके देखोगे मार्केट और नीचे आ गया एंड आफ्टर the मैंने और एक वन लॉट ऐड किया 375 में। तो 375 जो था कहीं ना कहीं वो एग्जैक्ट यहाँ पर था। मैंने यहाँ पर जब मार्केट नीचे आके ऊपर आ रहा था तो यहाँ पर मैंने और एक लॉट दिया। तो यहाँ पर मैंने फर्स्ट पोजीशन लिया, मार्केट ऊपर आया, अच्छा प्रॉफिट दिखा रहा था। Then market side नीचे गिर की जब ऊपर आ रहा तो मैंने और एक क्वांटिटी यहाँ पर एड ऑन किया। उसके बाद मार्केट ऊपर आया, मेरा Loss कवर हुआ, मेरा यहाँ पर अगेन अच्छा प्रॉफिट दिखना स्टार्ट हो गया था। उसके बाद सडन मार्केट फॉल हुआ एंड आफ्टर फॉल यहाँ से कहीं ना कहीं मेरा जो एसएल है वो कहीं ना कहीं आज हिट हो गया। जैसे आप देखोगे ओवरऑल जो मेरा क्वांटिटी 370 में हिट हुआ और वो 12:39 में, बारह बज के चालीस मिनट, आप देखोगे बारह बज के चालीस मिनट, तो ये वाला कैंडल के आजू बाजू में मेरा एसएल कहीं ना कहीं हिट हो गया। और उसके बाद मार्केट साइड टू वॉलेटिलिटी। देखिए मार्केट के अंदर ऐसा फेस आपको मंथली में बहुत सारे टाइम आएगा कि आपकी डायरेक्शन में होती हुए भी मार्केट कहीं ना कहीं लॉसेस हो, बट एक चीज जो आपको कंट्रोल रखना है वो है आपका Loss. जैसे आप देखोगे क्या एक्सपेक्टेशन था, बड़ा Loss होगा, बड़ा मार्केट फॉल हो गया, बहुत नीचे आ गया तो Loss भी बड़ा होना चाहिए, बट नहीं, मेरा Loss अंडर द 3000 है। आइदर मैंने वो एक लॉट मैंने ऐड भी किया। मैं यूजुअली सौ सौ क्वांटिटी मतलब चार लॉट से ही काम काज होता है, बट आज मैंने पांच लॉट ऐड किया 125 क्वांटिटी, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो। उसके बाद भी मैंने अपने जो रिस्क है उसको मैनेज करके रखा और अंडर द 3000 Loss को मैंने मैनेज किया। देखो मार्केट के अंदर कुछ भी करो, आइदर अगर आप Loss नहीं मैनेज करोगे तो कुछ भी नहीं होगा। कल हम लोगों ने प्रॉफिट किया, आज मैंने लॉसेस किया। ये प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस सिला चलते रहेगा, बट एक चीज आपको समझना है कि मैं मार्केट के अंदर Loss को कितना अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा हूं। अगर आपकी जो कैलकुलेशन Loss है उसको आप मैनेज करके चल रहे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आपने प्रीवियसली भी देखा मैंने 36, 35, uh, विनिंग रेट के साथ मतलब 14 ट्रेड लिया, मैंने 9 ट्रेड में Loss किया, जस्ट 5 ट्रेड में मैंने प्रॉफिट किया, उसके बाद भी मैं ओवरऑल प्रॉफिट में आ गया। Because हम लोगों ने मैंने लॉसेस को कंट्रोल किया। लॉसेस को कंट्रोल करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है of the any scenario, market में कुछ भी हो, है ना। तो ये चीज हम लोग याद रखेंगे। और आज मैंने आप लोगों को दिखाया मेरा trading प्लान क्या है क्या नहीं है। अभी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूं मार्केट व्यू क्या है। नो डाउट मार्केट कहीं ना कहीं हल्का बियरिश हो गया है, बिकॉज आप देखोगे मार्केट के अंदर ब्यूटीफुल अपॉर्चुनिटी था कि यहां से मार्केट घूमती ऊपर आ जाए, but after the resistance breakout इतने अच्छे बाइंग स्ट्रेंथ होने के बाद भी मार्केट नीचे गिर रहा है। कहीं ना कहीं धीरे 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 आप कह सकते हो मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं सेलिंग पोजीशन या सेलिंग के साइड में मार्केट जाने की कोशिश कर रहा है। अगेन मैं आप लोगों को यही कहूंगा 24,056 कल का जो लेवल था, ये जो रेड कैंडल आप लोगों को याद है, इसके नीचे अगर सपोर्ट ब्रेकडाउन कर जाता है कोई भी, तो यहाँ पर मेरा डाउन साइड की जो अपॉर्चुनिटी है वो कहीं ना कहीं ट्रिगर हो जाएगा। आइदर इसके ऊपर जब तक प्राइस है कोई भी रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आता है तो यहाँ पर मेरा कहीं ना कहीं व्यू है अपर साइड का, दैट्स इट। आइदर 24,057 जो सपोर्ट मैंने ड्रॉ करके रखा था प्रीवियसली जो सपोर्ट था, आज भी आप देखोगे एग्जैक्ट उसी जोन को टच करने के बाद मार्केट ने रिकवरी किया। सेम कल का जो लेवल देके रखा था उसी लेवल को मार्केट ने आज रिकवरी किया। सेम अगर इस लेवल को अगर मार्केट ब्रेकडाउन कर जाता है तो यहां से कहीं ना कहीं मेरा डाउन साइड का व्यू है। आइदर इसके ऊपर जब तक प्राइस है रेजिस्टेंस ब्रेकआउट के साथ मेरी जो अपर साइड का व्यू वो कहीं ना कहीं बना रहेगा मार्केट के अंदर। बिकॉज देखो मार्केट के अंदर आ, इसी हाई सिचुएशन मतलब एकदम टॉप में थोड़ा बहुत ये फॉल्स सिग्नल ये वो सारे चीज आते रहेंगे। मार्केट को आपको ओवरऑल देख के चलना पड़ेगा, मार्केट को ओवरऑल आपको लेके चलना पड़ेगा। आप ओवरऑल देखोगे no doubt market is bullish, overall bullish market में यहाँ पर मैं सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करूंगा ऐसा नहीं है। ओवरऑल बुलिश मार्केट में सेलिंग अपॉर्चुनिटी में तभी फाइंड आउट करूंगा आइदर मार्केट के अंदर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जिसको market again and again test कर रहा है, इसको ब्रेकडाउन करता है तो यहां से एक फॉल्ट आ सकता है नो डाउट। बट आइदर जब तक इसकी ऊपर प्राइस है और इसके ऊपर कोई रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आता है, प्राइस स्ट्रेंथ नजर में आता है, तो नो डाउट यहां पर अपर साइड की अपॉर्चुनिटी है। और एक चीज मैं आप लोगों को कहूं, resistance breakout each and every resistance breakout में बाय नहीं करता हूं, पहले मैं प्राइस के अंदर स्ट्रेंथ देखता हूं, बायर स्ट्रेंथ है या नहीं है, देन मैं रेजिस्टेंस ब्रेकआउट को फॉलो करता हूं। आइदर कहीं पर भी मार्केट रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आएगा, यहां पर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आया, यहां पर हो सकता है कहीं पर भी रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आ गया मैं ट्रेड करूंगा, ऐसा नहीं। पहले मैं देखता हूं कि बायर स्ट्रेंथ है या नहीं, उसके बाद मैं रेजिस्टेंस ब्रेकआउट को कंफर्मेशन लेता हूं एंट्री के लिए। I hope all of you understand. Same level इसके नीचे कोई भी सपोर्ट ब्रेकडाउन आता है तो डाउन साइड का, इसके ऊपर प्राइस स्ट्रेंथ के साथ कोई रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आता है तो अपर साइड का अपॉर्चुनिटी है, राइट। और जैसे आप लोगों को मालूम है कहीं ना कहीं मेरे कोर्सेज के अंदर अभी ऑफर भी चल रहा है, उसी ऑफर के साथ अगर मेरे कोर्सेज में जुड़ना चाह रहे हो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल एंड व्हाट्सअप कर सकते हो। So thank you so much for watching this video.